आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS TV. मैं हूं आपके साथ प्राची। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। 17 साल की बेटी को मारकर पंखे से टांग दी लाश, पुलिस के हत्थे चढ़े पिता और चाचा। दीवार फांद कर घर में घुसे युवक ने अपहरण कर लड़की के साथ किया गैंग रेप। पोती को बेचने की कोशिश कर रहे थे बुजुर्ग दंपत्ति। 17 साल की बेटी को मारकर पंखे से टांग दी गई लाश, पुलिस के हत्थे चढ़े पिता और चाचा। पंजाब के सरगुरे से ऑनर क्लीनिंग का हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां एक पिता ने भाई के साथ मिलकर अपनी 12वीं कक्षा में पढ़ने वाली बेटी की हत्या कर दी। घटना की ये सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, शव को कब्जे में लिया और मामले की जांच शुरू कर दी। पुलिस ने हत्या के दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इस हत्या का खुलासा डेढ़ महीने बाद हुआ। दरअसल 26 अक्टूबर को 12वीं क्लास में पढ़ने वाली छात्रा स्कूल से घर लौटी थी। इसके बाद उसका शव पंखे से लटका मिला। पुलिस ने खुदकुशी का मामला दर्ज किया और छानबीन शुरू कर दी। करीब डेढ़ महीने बाद पुलिस को पता चला कि लड़की की हत्या के पीछे पिता और चाचा का ही हाथ था, क्योंकि पिता को शक था कि बेटी का किसी के साथ प्रेम संबंध चल रहा है और वह किसी के साथ भाग न जाए। परिजनों को समाज में बदनामी का डर सता रहा था। शक के आधार पर पुलिस ने पिता और चाचा को हिरासत में लिया और सख्ती से पूछताछ शुरू कर दी। दोनों ने अपने जुर्म कबूल किए और 302 का केस दर्ज कर दिया। दोनों को गिरफ्तार किया। इस पर ज्यादा जानकारी देते हुए एसएचओ रणदीप सिंह ने बताया कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। दीवार फांद कर घर में घुसे युवक ने अपहरण कर लड़की के साथ किया गैंग रेप। रात को दीवार फांद कर दो युवक एक घर में घुस गए और वहां सो रही युवती को अपहरण कर गाड़ी में डाल जंगल में ले जाकर गैंग रेप किया। आरोप है कि वह दो युवक भी आए और लड़की को जान से मारने की धमकी देकर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। पुलिस ने गुरुवार को दो नामजद युवक के खिलाफ अपहरण, सामूहिक दुष्कर्म के सहित अन्य धाराओं में भी केस दर्ज किया है। मिली जानकारी के अनुसार उपमंडल हथीन के एक गांव निवासी युवती ने पुलिस को शिकायत करते हुए कहा कि वह रात में अपने घर में अपनी भाभी के पास कमरे में सो रही थी। परिवार के अन्य लोग भी घर में मौजूद थे। रात के करीब साढ़े ग्यारह बजे हुए थे। नून के बचाव गांव के निवासी शहीद व दिलशान उसके घर में घुस आए। दोनों ने उसको सोते हुए जगाया, शोर मचाने पर जान से मारने की धमकी दी। वहां पर उनकी गाड़ी खड़ी थी। उनने कहा कि उनसे जाके चुपचाप वहां बैठ जाओ। आरोपी उसे गाड़ी में डालकर जंगल में ले गए। जंगल में ले जाकर दोनों ने उसके साथ बारी-बारी से दुष्कर्म किया। किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी दी। इसके बाद वे सुबह करीब 4-5 बजे उसे घर के पास फेंक कर चले गए। दोनों ने उसे धमकी दी कि यदि बात किसी को बताई तो या किसी की कार्रवाई की तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। उठावड़ थाना प्रभारी टेक सिंह ने गुरुवार को जानकारी देते हुए बताया कि पीड़ित के परिवार के अनुसार दी गई शिकायत के आधार पर दो नामजद युवक के खिलाफ अपहरण, सामूहिक बलात्कार करने की हमने धारा दर्ज कर ली है और सख्त सख्त कार्रवाई करने की मांग रखी है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पोती को बेचने की कोशिश कर रहे थे बुजुर्ग दंपत्ति, पुलिस के धर दबोचने पर पूरा मामला आया सामने। महानगर कोलकाता में एक बुजुर्ग दंपत्ति के खौफनाक करतूत सामने आई है। दोनों मिलकर अपनी ही पोती को बेचने की कोशिश कर रहे थे। कोलकाता पुलिस ने गुरुवार को इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पता चला है कि दंपत्ति अपनी 23 दिन की पोती को एक स्थानीय एजेंट को बेचने की कोशिश कर रहे थे। जब उन्होंने धर दबोचा गया तो गिरफ्तार दंपत्ति की पहचान चुन्नी दास और उनकी पत्नी अलका सरदार के रूप में सामने आई। दंपत्ति को नवजात की मां नीलिमा कुमारी की शिकायत के आधार पर गिरफ्तार किया गया। नवजात को बचाकर उसकी मां को सौंप दिया गया। पुलिस ने बचाए गए नवजात के इलाज की भी व्यवस्था की है। महिला ने पुलिस को बताया कि चुन्नी उसका पिता है, जबकि अलका उसकी सौतेली मां है। नीलिमा कुमारी को कोलकाता के बाहरी इलाके अंदरपुर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई और अपनी शिकायत में उसने अपने माता-पिता के अपराध में शामिल होने का भी उल्लंघन किया। पुलिस ने जांच शुरू की और सबसे पहले बुजुर्ग दंपत्ति को हिरासत में लिया। पूछताछ के बाद आखिरकार उन्होंने स्वीकार कर ही लिया कि उन्होंने अपनी नवजात पोती को एक बाल तस्करी एजेंट को तीस हजार रुपए में बेच दिया। दोनों के खिलाफ भारतीय दंड सहित धारा 120 बी के तहत मामला दर्ज किया गया। इस साल अगस्त में द आनंदपुरी पुलिस स्टेशन में ऐसे कारणों से राष्ट्रीय सुर्खियों में आ गया है, जबकि पुलिस भी 100 से अधिक एजेंट और उप एजेंट के नेटवर्क से जुड़ी क्षेत्र में चल रहे व अवैध धंधों को, रैकेट को फोड़ने की पूरी कोशिश कर रही है। अब आप हमारे न्यूज चैनल को अपने मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा, हाई, ट्विटर, कुक, फेसबुक जैसे कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे यूट्यूब लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।